नमस्कार, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं SM news. आज हम आपको बताने जा रहे हैं ब्राह्मणवाद विरोधी पेरियार की 15 विवादित बातें। पेरियार ने तर्कवाद, महिलाओं के आत्मसम्मान और उनके अधिकारों का घोर विरोध किया है। उन्होंने जाति प्रथा जैसे मुद्दों को लेकर उन पर जमकर विरोध किया है। दक्षिण भारत में आज जोर शोर से e.v. Ramaswamy यानी पेरियार का जन्मदिन मनाया जा रहा है। पेरियार ने ताज जिंदगी, हिंदू धर्म और ब्राह्मणवाद का जमकर विरोध किया है। उन्होंने महिलाओं के आत्मसम्मान और उनके अधिकारों के लिए जमकर विरोध किया। उन्होंने समाज के जाति प्रथा, धर्म के जैसे मुद्दों को लेकर घोर विरोध किया है। यूनेस्को ने अपने उदाहरण में उन्हें नए युग का पैगंबर और दक्षिण पूर्व एशिया में सुकरात समाज सुधारक आंदोलन का पिता, अज्ञानता और अंधविश्वास के बेकार रीति रिवाजों का दुश्मन कहा है। सुनिए उनकी 15 विवादित बातें जिन पर विवाद हुआ। पहली बात, मैंने सब कुछ किया। मैंने सभी ब्राह्मण देवी देवताओं की मूर्ति तोड़ दी, राम आदि की तस्वीरें भी जला डाली। मेरे इन कामों के बाद भी मेरी सभाओं में मेरे भाषण सुनने के लोग हजारों की गिनती में इकट्ठे होते हैं। तो इससे साफ है कि स्वाभिमान और बुद्धि का अनुभव जनता में जागृति का संदेश है। दूसरी बात, दुनिया के सभी संगठित धर्मों से मुझे सख्त नफरत है। तीसरी बात, शास्त्र पुराणों में दर्ज सभी देवी देवताओं में मेरी कोई आस्था नहीं है, क्योंकि वो सभी के सभी दोषी हैं। मैं जनता से उन्हें नष्ट करने की और जलाने की अपील करता हूँ। चौथी बात, द्रविड़ कड़गम आंदोलन का क्या मतलब है? इसका एक ही निशाना है कि इस आर्य ब्राह्मणवादी और वर्ण व्यवस्था का अंत कर देना, जिसके कारण समाज को जातिवाद और ऊंच नीच में बांटा गया है। पांचवी बात, ब्राह्मणों ने हमें अंधविश्वास में निष्ठा रखने के लिए तैयार किया है। वह खुद आरामदायक जीवन जी रहे हैं और तुम्हें अछूत कहकर निंदा करते हैं। मैं आपको सावधान करता हूं कि उन पर विश्वास मत कीजिए। छठी बात, ब्राह्मणों ने अपने शास्त्र पुराणों की सहायता से हमें गुलाम बना लिया है। उन्होंने अपनी स्थिति मजबूत करने के लिए सभी मंदिर, ईश्वर और देवी देवताओं की रचना की है। सातवीं बात, सभी मनुष्य समान रूप से पैदा हुए हैं, तो फिर ब्राह्मण को ही ऊंच क्यों और अन्य को नीच कैसे ठहराया जा सकता है? आठवीं बात, आप सभी अपनी मेहनत की गांठी कमाई को क्यों मंदिरों में लुटाते हो? क्या कभी ब्राह्मण ने मंदिर, तालाब या अन्य परोपकारी संस्थाओं में एक रुपए का भी दान दिया है? नौवीं बात, हमारे देश को आजादी तभी मिली समझनी चाहिए जब ग्रामीण लोग देवी देवताओं व अंधविश्वास, जाति धर्म से छुटकारा पा लेंगे। दसवीं बात, आज विदेशी लोग दूसरे ग्रहों पर संदेश और अंतरिक्ष यान भेज रहे हैं और हम ब्राह्मणों की बात मानकर परलोक में बसे अपने पूर्वजों को श्राद्ध में खीर और चावल भेज रहे हैं, क्या ये बुद्धिमानी है? 11वीं बात, ईश्वर की सत्ता स्वीकारने के लिए बुद्धि की आवश्यकता नहीं पड़ती, लेकिन नास्तिकता स्वीकारने के लिए बड़े साहस और दृढ़ विश्वास की जरूरत पड़ती है। यह उन्हीं लोगों के लिए संभव है जिनके पास बुद्धि और तर्क की शक्ति होगी। 12वीं बात, हमें ब्राह्मण के पैरों पर क्यों गिरे? क्या वह त्योहार है? क्या वह मंदिर है? नहीं, ये सब कुछ भी नहीं है। हमें एक बुद्धिमान व्यक्ति तरह व्यवहार करना चाहिए, यही प्रार्थना का सार है। ब्राह्मण देवी देवताओं को देखो, कोई देवता अपने हाथ में त्रिशूल में भाले लेकर खड़ा है, दूसरे देवी देवता हाथ में खंजर धनुष्वान लेकर खड़े हैं। क्या यह सही है? 14वीं बात, हम आजकल आधुनिक जमाने में जी रहे हैं, यह वर्तमान समय क्या देवी देवताओं के लिए सही नहीं है? क्या वह अपने आप को आधुनिक हथियारों से लैस करके धनुषवान की जगह बंदूक और मशीन धारण नहीं कर सकते? क्या श्री कृष्ण रथ को छोड़कर ट्रक में सवार नहीं हो सकते? मैं जनता से पूछना चाहता हूँ कि परमाणु युग में लोग देवी देवताओं पे विश्वास करते हुए क्यों नहीं शर्माते हैं? 15वीं बात, उन सभी देवी देवताओं को नष्ट कर दो जो तुम्हें शूद्र कहें। उन पुराणों और इतिहासों को ध्वस्त कर दो जो देवी देवताओं को शक्ति प्रदान करते हैं। उन देवी देवताओं की पूजा करो जो वास्तव में दयालु भाव और बोधगम है।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।